इस किताब में एवरेज टाइप वाइज दिया हुआ है। जो शुरुआत के क्वेश्चन है काफी अच्छे क्वेश्चन है, ये बेसिक क्वेश्चन नहीं है, पर है बेसिक, पर बेसिक नहीं है। सर ऐसा क्यों? शुरुआत के जब दो चार क्वेश्चन लगाओगे तो थोड़ा सा लेंदी यानी कैलकुलेशन होगी। धीरे धीरे जब क्वेश्चन लगाओगे तो देखोगे कि सेम क्वेश्चन जो ये क्वेश्चन है SSC cgl में आया है तो यही क्वेश्चन सीपीओ में भी आया है, और यही क्वेश्चन एमटीएस में भी आया, और यही क्वेश्चन सीएचएसएल में भी आया, सेम क्वेश्चन। तो पेशेंस रख के ही आंसर निकालना चाहिए। जैसा कि देखा गया है अभी दो तीन साल में कि एवरेज का ये पैटर्न का क्वेश्चन TCS ने काफी पूछा है। क्यों? क्योंकि बच्चों को तो बस इतना ही मालूम है कि एवरेज क्या होता है, औसत क्या, सभी को जोड़ो उतने से भाग दो। पर नहीं, प्यार से सीखिए, थोड़ी थोड़ी कैलकुलेशन होगी। स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन, बारह संख्याओं का औसत बयालीस है। एक एक वर्ड पढ़ना, आराम से करना। मतलब बारह नंबर हैं जिनका औसत बयालीस है। मैं पूरा लिख के बताऊंगा। अंतिम पांच संख्याओं का औसत चालीस है। अंतिम पांच संख्याओं का औसत चालीस है। भाषा पढ़िए और पेशेंस से करना। पहली चार संख्याओं का औसत चवालीस है। स्टार्टिंग की चार संख्याओं का औसत चवालीस है। हमसे कहता है, भाषा देखिए, छठी संख्या पांचवी संख्या से छह कम है। छठी संख्या पांचवी संख्या से छह कम है, तो माना जो छठी संख्या है वो x है, तो पांचवी संख्या इससे छह ज्यादा हो जाएगी, क्योंकि भाषा पढ़िए, छठी संख्या पांचवी संख्या से छह कम, तो ये हो गया, और सातवीं संख्या से पांच कम है, यानी सातवीं संख्या जो है वो इससे पांच ज्यादा है। देखिए बस ये भाषा पढ़नी है, और इस पैटर्न का जितना भी क्वेश्चन है वो यही है। ठीक है, अब आपको इसको सॉल्व करना चाहिए। अब कहते हो सर शॉर्टकट बताओ, शॉर्टकट बताओ, उसके चक्कर में पड़ोगे बन बिगड़ जाओगे। आप मोटा मोटा देखो, बयालीस बारह दूना चौबीस दो हासिल, बारह चौक अड़तालीस और दो पचास, पांच सौ चार ये आया। कितना आया? पांच सौ चार। देखिए बच्चा पेशेंस रखना होगा। अब ये कह दो उड़ा दो, नहीं।
इधर आए, इनको अगर जोड़ा तो ये थ्री एक्स छह पांच ग्यारह हो गए, चालीस पंजा दो सौ हो गया, और चार चक्कू सोलह एक हासिल, सोलह एक सत्रह एक सौ छिहत्तर हो गया। दोस्तों एक एक चीज समझना धैर्यपूर्वक। ये थ्री एक्स ऐसे ले आओ, बस अब आप कैलकुलेशन कर लो। छह और एक सात, चार में से सात गया तो सात ही आया, सीधी सी बात। अब ये उनचास हो गया भाई चौदह। अब सात एक आठ, तो ये नौ में से आठ गया, एक आया, एक दो तीन, तो अब ये चार बचा। अब ये क्या चार, तो ये एक सौ सत्रह आया, तीन से भाग दो, बड़े प्यार से चिल मार के, x बराबर किसके आ गया, उनतालीस आ गया। बोलो हाँ। अब हमसे कहता है कि प्रभु पांचवी और सातवीं संख्या का औसत बताओ। पांचवी संख्या यानी ये और सातवीं संख्या यानी ये, अगर हम इन दोनों को जोड़े तो टू एक्स प्लस ग्यारह बटा दो ये इसका औसत होगा। दो से भाग दो यानी x plus पांच दशमलव पांच, ये उनतालीस है, thirty nine plus five point five चवालीस दशमलव पांच। अब कुछ बच्चे सोच रहे होंगे कि Prakash Sir इतने आराम से और बड़े धैर्य से क्यों बता रहे हैं। दोस्तों ये पहला क्वेश्चन है, जब सेम पैटर्न के दस बार क्वेश्चन करोगे तब आपको समझ में आ जाएगा कि ये क्वेश्चन आसान होते हैं। अब लेटेस्ट में ऐसे जब क्वेश्चन आ रहे हैं और बच्चा सिर्फ घबरा रहा है और छोड़ दे रहा है, हमने आराम से इसलिए बताया कि आप एक बार सीखो। हां मैं भी चाहता मैं इसमें शॉर्टकट भी दिखा सकता हूं, काला जादू दुनिया जादू सब दिखा सकता हूं और दिखाऊंगा और दिखाऊंगा भी, ऐसा नहीं करूंगा कि छोड़ दूंगा। पहले बताओ कि प्रभु ये चीज समझ में आई तो बोलोगे हां सर मजा आया, प्यार से हमने सीखा। अब थोड़ा सा चवालीस चालीस बयालीस, बारह का बयालीस, चार का चवालीस और पांच का चालीस। अब यहां पर तीन संख्याएं एक दो तीन। अब एक चीज देखो, मोटा मोटा औसत बयालीस है, यानी यहां पर दो दो कम है, बोलो हां। और यहां चवालीस है, यानी यहां दो दो ज्यादा है। दो का गुणा चार में यानी आठ ज्यादा हुआ, दो का गुणा माइनस तो माइनस का ये दस हुआ, यानी यहां पर जो भरपाई हो रही है उसमें दो की कमी है। देखिए ये समझा रहे हैं अभी, धीरे धीरे करके आपको आदत पड़ेगी। दो की कमी है, औसत बयालीस तो होना ही चाहिए तीनों का, तो बयालीस गुणे तीन कर लोगे तो एक सौ, एक सौ छब्बीस आएगा। दो की कमी तो यहां दो जोड़ दोगे यानी एक सौ अट्ठाईस। इससे यह मालूम चला कि इन तीनों संख्याओं का योग एक सौ अट्ठाईस होगा। अब हम वापस आए, अभी समझ में आएगा। X plus six x और x plus five ये तो लिखना ही पड़ेगा। X plus six x और x plus five, तो इन तीनों का योग एक सौ अट्ठाईस के बराबर, तो x x x total हो गया थ्री एक्स। छह पांच ग्यारह इसमें कम करोगे तो एक सौ सत्रह आएगा, तो x बराबर फिर से वही उनतालीस आया। उसके बाद का काम वही है। अब देखो ये चीज पहले से छोटी हो गई, पर हां ये चीज देखो अब पहले से छोटी हो गई, लेकिन समय लगता है सीखने में। इसको समझने में आपको कोई टाइम नहीं लगा होगा। इसको समझने में आप सोच रहे होगे सर why this Kolaveri, ये कहां चल रहा है। जी हां, अब इसको समझा जाएगा, थोड़ा सा समय लगेगा, चिंता मत कीजिए, सब समझाएंगे। अब देखिए पहले दूसरे क्वेश्चन में टाइम लगेगा, देखो बात साफ है, सीखना है तो सीख लो, नहीं सीखना तो हम खेला करवा सकते हैं, अपने को क्या है, ठीक है। समझो बारह संख्याओं का औसत बयालीस है, अंतिम पांच का औसत चालीस है, शुरुआत की चार का औसत चवालीस है, और बीच की तीन संख्याओं का औसत हमको नहीं मालूम। ये पहले मोटा मोटा पहले बोलो हां सर ये तो हमें मालूम ही नहीं, एक बार बोलो हां, बोलो बोलो हां कि नहीं मालूम। अब देखो औसत ये बयालीस है, माना इन तीनों का भी औसत बयालीस, ये हमने मान लिया।
ये हमने मान लिया, बात को समझना। अब हम इधर वाले में आए तो इनमें होना था बयालीस पर है चालीस, यानी दो दो कम है। इसमें आए तो चवालीस, होना था बयालीस तो दो दो ज्यादा है, तो इन्हीं की पहले भरपाई कर लो। यहां से आठ ज्यादा हुआ इस समाज में और यहां से देखा जाए दस कम हो गया, यानी यहां से जो खेला है यानी दो की कमी है, तो दो की ये जो कमी है वो भरपाई ये वाला करेगा, यानी बयालीस तीना करेंगे और प्लस का दो करेंगे। बयालीस तीना एक सौ छब्बीस प्लस दो एक सौ अट्ठाईस, यानी उन तीनों संख्याओं का योग एक सौ अट्ठाईस होगा। अब जो भाषा बोली गई थी कि ये x है, ये x प्लस सिक्स है और ये x प्लस फाइव है, तो थ्री एक्स और छह पांच ग्यारह, x प्लस ग्यारह बराबर एक सौ अट्ठाईस, तो x बराबर वन कितना one one seven, sorry three x बराबर, तो ये थर्टी नाइन आ गया। अब हमसे औसत कह रहा है कि ये और ये का मतलब इन दोनों का औसत चाहिए। टू एक्स छह पांच ग्यारह, ग्यारह का आधा साढ़े पांच, या ऐसे कर लो ग्यारह बटा दो, तो x प्लस साढ़े पांच, उनतालीस प्लस साढ़े पांच, ये आंसर आएगा 44.5। दोस्तों एक बात कहें, आप चाहे किसी से भी पढ़ना, जब ये क्वेश्चन में हमने अभी 11 मिनट लगाए तो क्यों लगाए? सिर्फ सिखाने के लिए। ये वो क्वेश्चन है जो लेटेस्ट अपडेटेड क्वेश्चन है, टाइम पास वाले नहीं है, ठीक है। सिलेक्शन लेना है तो ऐसे क्वेश्चन को करना पड़ेगा। आप कहते हो हम सर एक ही लाइन का एवरेज का क्वेश्चन पढ़ेंगे तो पेपर छोड़ के आना। एमटीएस में भी आया ये क्वेश्चन, सीएचएसएल में भी आया है, बताओ हम क्या कर ले हैं? अब स्पीड हमारी बढ़ सकती है, आपकी स्वयं से बढ़ेगी जब आप चीजों को समझोगे। लो करो, लो करो, तो देखा जाए मेरे हिसाब से तो आपके लिए अभी के लिए बेटर तो ये है कि कम से कम ये किया, एक मिनट या डेढ़ मिनट में आंसर तो आएगा, कभी घबराओगे तो नहीं। दूसरे वाले में वो आपके अभ्यास पे डिपेंड है, ठीक है, हम बताते रहेंगे। चलो इसको ट्राई करो, स्वयं से ट्राई करो। देखो बढ़िया क्वेश्चन, बच्चों का कहना था कि सर बढ़िया क्वेश्चन कराना है एवरेज में, तो लो भैया डेढ़ सौ क्वेश्चन की सीरीज होगी और जबरदस्त क्वेश्चन होंगे।
ग्यारह संख्याओं का औसत चौवन है। भाषा पढ़ो, मैं चाहूं तो अभी ग्यारह गुणे चौवन करके साइड में लिख के तेजी से कर दूं, नहीं पढ़ेंगे। ग्यारह संख्याओं का औसत चौवन है, ग्यारह संख्याओं का औसत चौवन है। देखिए पार्टी अलग अलग कर देंगे, देखिए ऐसे अब आदत डालेंगे तो अपने आप सीख जाओगे। पहली चार संख्याओं का औसत अड़तालीस है, शुरुआत की चार संख्याओं का औसत अड़तालीस है। अगली चार संख्याओं का औसत पहली चार की तुलना में पच्चीस परसेंट अधिक है। कोनो टीचर का कोई शॉर्टकट नहीं, पच्चीस परसेंट अधिक है। अड़तालीस का पच्चीस परसेंट होता है बारह, बारह जोड़ोगे तो ये साठ हो जाएगा। कहता है नौवीं संख्या ग्यारहवीं संख्या से आठ अधिक है। भाषा पढ़िए, नौवीं संख्या ग्यारहवीं संख्या से आठ अधिक है, तो ग्यारहवीं संख्या ये माना जिसे x माना, और नौवीं संख्या ये नाइन्थ नंबर, इससे आठ अधिक है। देखिए पूरी भाषा। और कहता है दसवीं संख्या ग्यारहवीं संख्या से चार अधिक है। कौन? दसवीं संख्या ग्यारहवीं से चार अधिक है। तो देखो मेरा क्या मानना है, ये पढ़ लिया, अब आप तेजी से खेल जाओ। तेजी से कैसे? चौवन गुणे ग्यारह तो चार ऐसे पांच नौ पांच सौ चौरानवे आया। भाई इनका गुणा ये, अब इनका गुणा करके घटना ही है भाई, इधर वाले में ये घटना ही है तभी खेला होता है। तो अड़तालीस चौका तो लिखो, आठ चौक बत्तीस, तीन हासिल, सोलह तीन एक सौ बानवे, साठ ये दो सौ चालीस ऐसे, और ये चा, आठ चार बारह ऐसे घटा दो, एक दो तीन बराबर थ्री एक्स। बच्चा यहां से एक्स आपको निकालना ही पड़ेगा, और जो भी टीचर कह दे सर why this Kolaveri, तो स्वयं जिम्मेदार है, मेहनत का खेल है। हाँ अब कहते भैया हम नहीं निकालेंगे, ये काला जादू दुनिया, ये करना पड़ता है। पांच सौ चौरानवे ये हुआ। अब देखो दो दूना चार, चार में से चार गया जीरो आया, मोटा मोटा चार एक पांच, पांच और नौ चौदह, उन्नीस में से चौदह गया, उन्नीस में से एक हासिल ले लिया, उन्नीस में से चौदह गया पांच आया, अब ये चार बचा, माइंड में सेट कर लेना, दो तीन ये डेढ़ सौ हो गया बराबर थ्री एक्स। तो आप ये सीख सकते हो, जब अभ्यास दो तीन बार करोगे तो फर्जी है, अन्यथा स्वयं जिम्मेदार। कहता है नौवीं और दसवीं संख्या बताओ औसत, नौवीं और दसवीं का औसत, तो एक्स एक्स का औसत तो एक्स ही होता है, आठ चार बारह का आधा छह, प्रभु पचास ऐसे लिख लो, छह ऐसे जोड़ दो, छप्पन आंसर। अब कह दो सर शॉर्टकट बताओ, शॉर्टकट बताओ। मेरे प्यारे दोस्तों यही शॉर्टकट है आपके लिए।
आप किसी भी टीचर का कोई भी वीडियो देख लेना मेरे कहने पर, ऐसे ही इस पैटर्न के क्वेश्चन होंगे। क्यों? क्योंकि हर बार कुछ ना कुछ नया देगा इसमें, ये नहीं कि स्ट्रेट फॉरवर्ड एक ही कंडीशन लगा दे। तो बच्चा करने से होता है, करने से, ठीक है, करने से होता। और एक ही बार कमेंट करो सभी लोग, ठीक है, सब पढ़ाएँगे मगर प्यार से। ठोको लाइक, पहले तो लाइक ठोको। तीसरा क्वेश्चन, जी हां, भाषा पढ़िएगा मगर प्यार से। तेरह संख्याओं का औसत अस्सी है। देखिए अब कहो तो स्पीड बढ़ा दें भाई, तेरह गुणे अस्सी हम पहले ही लिख दें, पर नहीं करेंगे ऐसा, क्योंकि धीरे धीरे आपको सिखाना है। वरना बच्चा कहेगा सर आप तो उड़ाने लग गए। हाँ, अब चाहो तो तेरह गुणे अस्सी साइड में पहले ही लिख दो, समय बचेगा। ये बताते जरूर जाएँगे। पहली पाँच संख्याओं का औसत चौहत्तर दशमलव पांच है। पहली पाँच संख्याओं का औसत चौहत्तर दशमलव पांच है। अगली पाँच संख्याओं का औसत बयासी, देख रहे कैसी कैसी वैल्यू दे रहा है, बयासी दशमलव पांच है। अभी मुद्दा है दस इधर हुए, अभी तेरह, ठीक है, अभी बीच में तीन संख्या है, तो क्या कह रहा है, ग्यारहवीं संख्या कॉमा बारहवीं संख्या से छह अधिक है, यानी बारहवीं संख्या को अगर हमने x लिया तो ग्यारहवीं x प्लस सिक्स हो जाएगा, और बारहवीं संख्या तेरहवीं संख्या से छह कम है, बारहवीं संख्या तेरहवीं संख्या से छह कम है। हैं? क्या बोल गया, एक सेकंड एक सेकंड, ग्यारहवीं संख्या बारहवीं संख्या से छह अधिक है, ओके, बारह वाली संख्या x है और ग्यारहवीं संख्या x प्लस सिक्स है। देखिए मैंने गलत नहीं किया, ये ना कह देना आप। और बारहवीं संख्या तेरहवीं संख्या से क्या है, छह कम है, तो छह कम है तो ये छह ज्यादा होगी तेरहवीं संख्या। तो कहता भैया ग्यारहवीं और तेरहवीं का औसत ज्ञात कीजिए, तो फिर से लग जाओ। देखो यहाँ आप शॉर्टकट बना सकते हो, ऐसा नहीं कि नहीं बना सकते हो भाई, ये अस्सी, ये ढाई ज्यादा, ढाई इसमें ज्यादा, फिर ऐसे ज्यादा, तो वो कर सकते हो, पर ना करो। अस्सी गुणा तीन।
अट्ठारह आठ तिरैया एक सौ चार लिख दो। और क्या मेरे भाई, इधर आओ, माइनस पांच का पच्चीस दुई हासिल, बीस दो बाईस दो हासिल, पैंतीस दो सैंतीस। देखिए प्यार से करने से होगा। माइनस में पच्चीस दो हासिल, दस दो बारह, एक हासिल, चालीस एक इकतालीस, और ये छह दूनी बारह ऐसे घटाओगे और x x x three x आएगा। बच्चा मेहनत से होगा। अब इसको सॉल्व करो, इसमें अब आप चाहो तो हल्का बहुत दिमाग लगाओ। कैसे, ये साढ़े बारह है, ये साढ़े बारह है, ये साढ़े बहत्तर है। अब साढ़े बारह और साढ़े बहत्तर कितना, तो आप खुल के बोलो सर पिचासी होगा। कितना होगा? अरे बोलो पिचासी, मैंने बोला ना तो पिचासी ही होगा। ढाई जोड़ दोगे पिचासी हो गया। और पिचासी और बारह सत्तानवे, यानी अंतिम दो संख्या सत्तानवे हो गया। जीरो तो यहां से तीन आया भाई दस में से, अब ये तीन बचा तो यानी तेरह में से तो ये चार हो गया और ये अब नौ हो गया। यहां लिख देते इसे कंफ्यूजन में ना आए बच्चा। और तीन और एक ये चार, तो दो सौ तिरालीस हो गया बराबर थ्री एक्स के। तो एक्स बराबर किसके, इक्यासी के। एक्स बराबर इक्यासी। और अब हमसे कहता है ग्यारहवीं और तेरहवीं का औसत, तो यही औसत भाई इन दोनों का सेम सेम है, तो एक्स प्लस सिक्स ही होगा इनका औसत। इक्यासी प्लस छह सत्तासी आंसर। अगर हम शॉर्टकट के चक्कर में जाएंगे तो हम गलत कर जाएंगे। ईमानदारी से बताना, मैंने एक बार भी ना रफ किया है ना कुछ किया है, और सारे लेटेस्ट अपडेटेड TCS क्वेश्चन कैसा लगा? अब कुछ बच्चे कह रहे हैं सर पंद्रह मिनट में तो आप तीन ही कराए हो। अरे देवता, हम ये तीन नहीं करा रहे हैं, ये आपको नए क्वेश्चन सिखा रहे हैं। हो सकता है आपने आज तक देखा ही ना हो। ठीक है, देख लो देख लो। चलो अब बदलाव है, थोड़ा थोड़ा बदलाव मिलेगा। ये लेटेस्ट में बढ़िया आया है एवरेज। सभी लोग चौथे नंबर क्वेश्चन को स्वयं लगाइए, भाषा पढ़िए, कॉन्फिडेंस लाइए। ठीक है, याद रहे सिलेक्शन के लिए मेहनत करना है। अब देखो ये नया क्वेश्चन है, आपने हो सकता ना पढ़ाओ पहली, अब खुद ही देखो बीस का क्वेश्चन है, अब खुद ही समझ लो। पहली चार संख्याओं का औसत पांचवी संख्या का तीन गुना है। देखो क्या कह रहा है, पांचवी संख्या का तीन गुना, यानी फिफ्थ नंबर। देखिए जैसे हम पहली बार पढ़ रहे हैं पेपर में, उसी हिसाब से हम समझाते हैं। जैसे पांचवी संख्या को हमने एक्स माना, मानने को तो हम एक ही मान सकते हैं। पहली चार संख्याओं का औसत, यहां देखिए औसत।
औसत पांचवी संख्या का तीन गुना यानी थ्री एक्स पर गुणा चार। सर क्यों ऐसा चार कर दिया? अरे देवता ए बी सी डी कह रहा है इसका जो औसत है वो पांचवी संख्या का तीन गुना, ये कह रहा है, तो बताना पड़ता है, समझ गए। यहां चार है, हाँ कल को कह दो, अब चाहो तो इनका रेशियो ले लो, तो साफ साफ दिख रहा है ट्वेल्व इज टू वन। कहता है यदि उन सभी स-, पांचों संख्याओं का औसत, फिर देखो पांचों संख्याओं का औसत पिचासी पॉइंट आठ है, तो पांचवी संख्या क्या है? तो देवता हमें x की वैल्यू चाहे, मतलब एक की वैल्यू चाहता है। E हो गया तेरह, पहले समझो E हो गया तेरह, और यही तेरह बराबर पिचासी पॉइंट आठ गुणे किसके, पांच के। भाई सीधी सी बात है, क्योंकि औसत से टोटल आठ पंच चालीस, चार हासिल, पच्चीस चार उनतीस, दुई हासिल बयालीस, यहां लगा दो तेरह बराबर दिसमन भाग दो, तेरह तेरह उनतालीस और फिर उनतालीस, यानी एक बराबर तैतीस, यही एक इसको डिनोट कर रहा है। अब देखिए हमने ऐसा सॉल्व किया है कि जैसे हम पहली बार पेपर में पढ़ रहे हैं। बहुत से टीचरों से आप पढ़ोगे तो वो क्या करेंगे, खेल जाएंगे, एक नया कॉन्सेप्ट बना देंगे। याद रहे जब भी नया क्वेश्चन पेपर में आएगा, जैसे बता रहे हैं ऐसे ही बन पाएगा, टाइम पास से नहीं बनेगा। ठीक है, पिछले क्वेश्चन को बच्चा कह रहा है फिर से फिर से, अरे देवता, हे देवता, ये तीन बार नहीं पांच बार बताया है। पहले प्रभु यहां बताया, फिर यहां एक नया शॉर्टकट बताया दूसरे तरीके से, फिर ये तीसरा तरीका चिपकाया। ठीक है, अब कहते हो सभी में बताओ तो नहीं, फिर यहां पढ़ा चार, अरे देवता ये पांच बार पढ़ा। वीडियो को अगर शुरुआत से देख लोगे, जो यूट्यूब में लाइव देख रहे हैं, ऐसी क्लास को हम फ्री नहीं देते ही। ठीक है, समझ गए तो समझ में आ जाएगा। चलिए पांचवा क्वेश्चन पढ़िए बच्चा, इसीलिए कहते हैं स्टार्टिंग से पढ़ते हो तो मजा आता है, और धैर्यपूर्वक, कोई जल्दी नहीं, क्योंकि युगों युगों तक ये वीडियो मेरा देखा जाएगा आने वाले समय में। छह संख्याओं में प्रथम पांच संख्याओं का योग छठी संख्या का सात गुना है। देखिए यहां औसत नहीं बोला, यहां खेल गया। देखो छह संख्याओं में प्रथम पांच संख्याओं का योग, यानी योग छठी संख्या का सात गुना है। अगर ये छठी संख्या एक है तो ये सात हो जाएगा, ये इसका अर्थ है। देख रहे हैं, देख रहे हैं, देख रहे हैं, यानी ये सिक्स संख्या है और यहां पांच ठो है, समझ गए। यदि उन संख्याओं का औसत, अब यहां पलट गया, यहां औसत बोल रहा है, यानी ये आठ बराबर आठ बराबर एक सौ छत्तीस और टोटल छह संख्या है तो छह का गुणा कर लो। हमसे कह रहा है कि प्रभु छठी संख्या बता दो, यानी हमका सिर्फ एक की वैल्यू चाहिए। अब काट लो अपने हिसाब से। सर कैसे? चार से ये दो बार, चार से चार त्याए बारह और चार चक्कू सोलह, दो से ये तीन बार और चौंतीस त्याए एक सौ दुई हो गया। यही इसका आंसर। अब देखिए समय के साथ शॉर्टकट होता है। अब कह दो सर सभी में हमको लॉलीपॉप चाहिए सर, चाहे जो हो जाए हमका लॉलीपॉप चाहिए, तो लॉलीपॉप नहीं मिलेगा, समझ रहे ना। तो ये एक प्यारा सा क्वेश्चन है, एक बार कमेंट कीजिए और बोलो हाँ सर अच्छा लगा ये क्वेश्चन, ठीक है। सब लेटेस्ट अपडेटेड आ गया, ये देखो, ये देखो। अब जो बच्चे SSC की तैयारी करते हैं, SSC की किसी भी एग्जाम, सीएचएसएल, एमटीएस, cgl, cpo, किसी की भी, देखो अब ये देखो यही क्वेश्चन, ये क्वेश्चन आया चार तीन दो हजार बीस में, और जो हमने आज शुरुआत किया बच्चा चार छह दो हजार उन्नीस यानी सोल दो हजार उन्नीस में ये क्वेश्चन जो कि दो हजार अठारह के पेपर में आया। फिर आगे बढ़ेंगे, देखो ये अभी उन्नीस ही में आए हैं, और देखो सेम पैटर्न का प्यारा क्वेश्चन टीसीएस ने कहा कि ना पहले बना पाए होंगे बच्चे, ना आज फिर बना पाएंगे, क्योंकि छोड़ देते हैं जब नया क्वेश्चन होता है। ये बीस में है, बहुत सी किताबों में है ही नहीं ये क्वेश्चन, है ही नहीं। अब बच्चा तो खुश है, हाँ क्या होगा, एक क्वेश्चन नहीं बनाया एवरेज का तो क्या होगा। अरे बच्चा समय बचता है पेपर में, खेलो। बारह संख्याओं का औसत पैंतालीस पॉइंट पांच है। मैं तो बड़े प्यार से बताऊंगा, फिर से एक एक भाषा को लिखूंगा। बारह संख्याओं का औसत इतना है तो पैंतालीस पॉइंट पांच ये बारह संख्याओं का औसत है। पहली चार संख्याओं का इकतालीस पॉइंट पांच, चाहो तो मैं डायरेक्ट यहां लिख दूं उस लाइन को, पर नहीं, सिखाना होता है बच्चों को। पहली चार संख्याओं का इकतालीस पॉइंट पांच, सारे शॉर्टकट आएंगे आने वाले समय में। अगली पांच संख्याओं का अड़तालीस, अगली पांच संख्याओं का अड़तालीस। अब यहां देखिए मेन ये भाषा है, जिसने प्यार से पढ़ा, दसवीं संख्या ग्यारहवीं संख्या से चार अधिक है। अब खुद ही देखो, पांच चार नौ हो गए, अभी तीन संख्या का खेला है, दसवीं संख्या ग्यारहवीं संख्या चार अधिक है, यानी ये x तो ये x प्लस फोर, इसका अर्थ ये हुआ। और बारहवीं संख्या से नौ अधिक है, बारहवीं संख्या से नौ अधिक है, कौन? दसवीं संख्या, कौन? दसवीं संख्या ये, यानी ये x माइनस पांच। और बहुत से बच्चे यहीं कंफ्यूज आ जाएंगे, इतने में ही कोई परेशान हो जाएंगे। तो आपको कभी डाउट हो तो इंग्लिश पढ़ो। The tenth number is four more than the eleventh number. Eleventh अगर x माना तो ये x plus four and nine more than the twelfth number, मतलब यही जो नाइन्थ नंबर की, टेंथ नंबर की बात हो रहा है, तो नौ मोर देन है, तो एक चार कम करोगे चार और फिर पांच कम कर दो तो नौ। या तो इसका इसका अंतर देखो, पहले का है दसवें नंबर का और बारहवें नंबर का अंतर देखोगे तो आपको नौ समझ में आएगा। बाकी जैसी श्रद्धा, सीधी सी बात है। और सुनो, आपको हम बता दें, ये और ये इनका औसत पूछा गया, तो अगर x x तो औसत में x और ये माइनस का वन भाग दोगे तो दशमलव पांच। वैसे कभी कभार बच्चे अंधी मारेंगे तो छियालीस पॉइंट पांच मारा है भाई, इसी के लास्ट में पांच है भाई, सीधी सी बात है, इसी के लास्ट में पांच है तो अंधी मार आओ, तो कभी कभार क्या नाइनटी नब्बे परसेंट आपका सही हो जाएगा कि आपके पास समय नहीं, अंधी मार दिया आज सर इसमें कोई भी संख्या आएगा दशमलव पांच घटाएंगे तो ये समझ गए, क्योंकि यहां पर आप समझ रहे हो, क्योंकि ये तो इंटीजर में कन्वर्ट हो जाएगा और ये भी इंटीजर में कन्वर्ट हो जाएगा। पर मैंने नब्बे परसेंट बोला है, गलत के भी होने के चांसेस हैं। वो बात अलग है कि इसका आंसर यही हो जाएगा, पर गलत के भी चांसेस होते हैं। अब ये नहीं कि सर वाई दिस कोलावरी कर दो। चलो पढ़ते हैं। हाँ मैं साफ बात करता हूं, बारह पंचे साठ, जीरो छह हासिल, साठ छह छाछठ, छह हासिल, बारह चौक अड़तालीस और छह, अड़तालीस और छह चौवन, पांच सौ छियालीस आएगा। पहले बोलो हाँ, गुणा उड़ा कर लो, इधर आ जाओ। तो इस चीज को हम लोग हमेशा यहां लिख रहे थे पांच सौ छियालीस माइनस यहां कर लो जीरो ऐसे चार एक पांच छह हो जाएगा दशमलव चार चक्कू सोलह, एक सौ छाछठ आया, यहां आ जाओ, ये दो सौ चालीस होगा। इन सबको जोड़ने पर ये चीज, ये चीज जो इधर आ रही है माइनस वन, तो इधर आएगी तो प्लस वन हो जाएगी। बोलो हाँ कि इधर आएगी सर प्लस वन हो जाएगी, और एक्स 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 तो ये थ्री एक्स हो गया। साफ बात करो, मगर प्यार से करो, ये भी है। हाँ अब देखो ये छह है, छह में से छह गया तो जीरो, एक जुड़ेगा तो ये एक, क्योंकि जुड़ने वाले में छह चार दस, यहां चौदह में से तो ये चार आएगा। अब ये चार बचा, एक दो कम, एक सौ इकतालीस बराबर थ्री एक्स के, तो एक्स बराबर भाग दो सैतालीस यानी फोर्टी सेवन, एक्स की वैल्यू सैतालीस आ गई, सैतालीस माइनस का पॉइंट फाइव तो छियालीस पॉइंट फाइव। ये किस्मत अच्छी है कि डायरेक्ट भी निकल आया था, वरना कभी-कभी यहां कैलकुलेशन में कहीं दशमलव में आ गया तो फिर आंसर में अंतर आएगा। चलिए देखिए, जो बच्चे आरआरबी एनटीपीसी की तैयारी कर रहे हैं, देवता वीडियो को देखो, टीसीएस कंपनी करा रही है पेपर, ठीक है, और ऐसा नहीं है पेपर में आते हैं बच्चा सही से अगर सारे सेट देखोगे तो, ठीक है। चलो अब बढ़े आगे, फिर देखो अब बदलाव देखिए, बदलाव अभी तक क्या करता था कि वो कहानी करके बता देता था, और देखो फिर से बीस में क्वेश्चन वही, बट यहां रेशियो, यहां रेशियो दे दिया कि बाईसवां और तेईसवां और चौबीसवें नंबर, ये लेटेस्ट क्वेश्चन है, <laughs> टाइम पास वाले नहीं है। देखो चौबीस संख्याओं का औसत छप्पन है मोदी जी, तो चौबीस संख्याओं का औसत छप्पन है, पहली दस संख्याओं का औसत इकहत्तर पॉइंट पांच सात है, पहली दस संख्याओं का औसत इकहत्तर पॉइंट सात है, यहां लाइन ऐसे खींच दे रहा हूं अभी, और अगली ग्यारह का औसत बयालीस है, अगली ग्यारह का औसत बयालीस है, यहां तक हमें कोई तकलीफ नहीं। फिर कहता है बाईस, तेईस और चौबीस का, तो देखो दो तीन बारह का एलसीएम बारह हुआ, दो से तो ये छह हो गया, तीन से ये चार हो गया और ये पांच हो गया। बोलो हाँ, मतलब जो बाईस तेईस चौबीस संख्या है उनका वो हो जाएंगे, वो सिक्स एक्स, फोर एक्स और फाइव एक्स हो जाएंगे, क्योंकि नीचे का तो बारह सभी में कट जाएगा। पहले बोलो हाँ, ये चीज समझे। अब इसको कर सकते हो, ऐसा नहीं कि नहीं कर सकते हो, not a big deal मेरे भाई। अब देखो, अब बच्चे कहेंगे सर छप्पन गुणे चौबीस हो जाता है, मेरे भाई करो, छप्पन चौका एक, छप्पन छक, चौबीस छक्का एक सौ चौवालीस, चार चौदह हासिल, एक सौ बीस। भैया ये सिंपल से पहाड़े होते हैं, हम भी कर रहे हैं और क्या। ये दस सा ये दुई चार दो छह चार, ई कितना हो गया दस चार मतलब पंद्रह एक्स। तो बच्चा प्यार से सात दो नौ, ये चार है, चौदह में से नौ गया पांच आएगा, इसका मतलब पंद्रह जाएगा। ये ते, आ, ये सात हो गया, ये तेरह हो गया, तेरह में से सात गया छह आ गया, अब ये बारह बचा और ये ग्यारह हो गया, ये बारह बचा, ये ग्यारह हो गया। देख रहे हैं कितने प्यार से करता हुआ मासूम सा टीचर। एक्स बराबर ग्यारह, कहता बारहवीं और चौबीसवीं संख्या का औसत क्या है? बाईसवीं और चौबीसवीं, बाईसवीं और चौबीसवीं का औसत चाहिए, दशमलव में आएगा, आपको दिख भी रहा होगा। ये ग्यारह हो गया, ग्यारह एक्स, समझ गए, तो ग्यारह गुणे ग्यारह कर लो बटा दुई, यानी एक सौ इक्कीस बटा दुई साढ़े साठ आंसर। अब चाहे आप किसी से भी पढ़ो यही बताएगा। अब अगर हम यहां मान लो अप्रोक्स मान के चले छप्पन, तो यहां घटाना पड़ेगा, तो वो अलग एक और लेथन लो, इधर लेथन लो, इससे बढ़िया मुझे यही समझ में आया कि बेटर है। साठ दशमलव पांच इसका आंसर। घबराइए नहीं, सीखिए, समझे कि नहीं समझे? तो प्यार से पढ़िए। एक लेवल के क्वेश्चन, यानी वो क्वेश्चन जो आपका सिलेक्शन तय करेगा। देखिए आता सबको है एवरेज, भाई एवरेज होता क्या है, बड़ा बेसिक चैप्टर होता है, पर जब पहले जहरीले क्वेश्चन करा दे, और जहरीले वो नहीं कि जो आए ना, कुछ कुछ अलग टाइप के भी जहरीले क्वेश्चन होते हैं, ठीक है, कैट का उठा के चिपका दिया, आ, ये लो Prakash Sir ने एक जहरीला, ना, जहरीले वो जो पूछे जा रहे हैं, ठीक है, ये नहीं समझ गए ना, आजकल बहुत नया खेला होता है, ठीक है, नया खेला क्या, बच्चों को डराओ बैच बेचो, ऐसा नहीं, ठीक है। बहुत किताबें फ्री पढ़ाई हैं, ये भी ध्यान रखना, बहुत किताबें यूट्यूब में फ्री पढ़ाई हैं, तब जाकर एक आध किताब को पेड करना पड़ता है। जब किताब को पेड करना पड़ता है, कोर्स को नहीं, किताब को, मेहनत लगती है। कहता है पांच धनात्मक संख्याओं का औसत छप्पन है, कोनो दिक्कत नहीं। यदि पहली संख्या अंतिम चार संख्याओं के, देखिए cgl mains का क्वेश्चन है, कुछ नहीं फर्जी है, कुछ नहीं, भाषा जिसको पढ़ना आया उसके लिए फर्जी है। अठारह ग्यारह दो हजार बीस फर्जी क्वेश्चन। देखो पांच संख-, पांच धनात्मक संख्याओं का औसत छप्पन है, ठीक है। पहली संख्या अंतिम चार संख्याओं के योग की तीन चौथाई, तीन चौथाई कौन? पहली संख्या, तो पहली संख्या तीन हो गई, और ये चार हो गए, सीधी सी बात है। अब बताइए इसमें किसी को कोई डाउट हो तो बताना कि सर आपने बड़ा कठिन चीज बताया। अरे देवता, भाषा पढ़ रहे हो कि नहीं पढ़ रहे हो? पांच धनात्मक संख्याओं का औसत छप्पन है, तो छप्पन गुणे पांच दो सौ अस्सी टोटल हुएगा। यदि पहली संख्या अंतिम चार संख्याओं के योग की तीन चौथाई है, यानी ये तीन चार कहता है, तो अंतिम चार संख्याओं का औसत बता दो। अरे पहले तो ये सात हो गया और ये सात बराबर दो सौ अस्सी के, तो एक बराबर किसके? सात चौक अट्ठाईस होता है ना, चालीस के, एक बराबर चालीस के, सात चौक अट्ठाईस, यानी अब अंतिम चार तो चार गुणे चालीस ये हो गया, ये टोटल हो गया। कह रहा औसत बता दो, चार से भाग दे दो। अब मालूम है आप लोगों ने स्वयं कर लिया होगा चालीस आंसर, ना एक्स लिया ना वाई लिया और आंसर बता दिया। बोलो बोलो, टेल टेल, कैसा लगा? अरे देवताओं आंसर बताओ। ये सभी एग्जाम के लिए क्वेश्चन है, लेटेस्ट अपडेटेड। बताओ इसमें कौन सा रॉकेट साइंस है कि एनटीपीसी के एग्जाम में नहीं आएगा, कौन सा कि ग्रुप डी के एग्जाम में नहीं आएगा, कि सीएचएसएल में नहीं आएगा, cgl में नहीं आएगा, किसने कहा? सब में पाया जाएगा। नए क्वेश्चन बनाओ, प्यार से करो। फिर समझो, पांच धनात्मक संख्याओं का औसत छप्पन है, तो छप्पन पंजा दो सौ अस्सी यानी टोटल दो सौ अस्सी। भाषा देखिए, कहता पहली संख्या अंतिम चार संख्याओं के योग का तीन चौथाई, तो तीन बटा चार, तो अंतिम चार संख्या तो चार हो गई और ये तीन हो गए, टोटल सात हो गई। सात बराबर दो सौ अस्सी, एक बराबर चालीस, चार बराबर, क्योंकि अंतिम चार का औसत तो ये टोटल एक सौ साठ हुआ। औसत चाहता था चार से भाग दिया चालीस, आंसर ठोको लाइक। घबराइए नहीं, करके दिखाइए। अब ये क्वेश्चन जो आपके सामने है, ये क्वेश्चन, ये क्वेश्चन आपने हर एक एग्जाम में देखा होगा। मतलब आपने गलती से कोई भी फॉर्म भरा होगा, आपने ये पैटर्न का क्वेश्चन देखा ही होगा। ना देखा हो तो बता देना आज इस समाज को कि सर हमने आज तक ऐसा क्वेश्चन नहीं देखा। बोल दो, हाँ, बोल दो। कहता है किसी समूह के व्यक्तियों का औसत पैंतीस है। अब समूह में कितने लोग हैं हमको नहीं मालूम, पर औसत कितना है, पैंतीस है। ये एवरेज है, माना समूह में एक्स लोग हैं, ये अभी लिख दे रहे हैं, चलो एक्स हटा दो भाई, मालूम चला एक्स के चक्कर में परेशान हो। जो सही औसत से ढाई वर्ष अधिक था।
मतलब औसत 35 है और जो राइट औसत से ढाई वर्ष अधिक था, तो देखा जाए तो राइट औसत तो आपके सामने 32.5 हो जाएगा भाई। इसका कहने का मतलब तो यही हुआ। कहता किसी समूह के औसत 35 है जो सही औसत से ढाई वर्ष अधिक है, तो ढाई वर्ष अधिक है, सही औसत से ढाई वर्ष अधिक है। ठीक है, ठीक है, ठीक है। क्योंकि दो व्यक्तियों की आयु 29 और 22 वर्ष की बजाय त्रुटि वर्ष 38.5 और 40 वर्ष दर्ज की गई, यानी ये एक्स्ट्रा हो गई, तो एक्स्ट्रा होगी तो घटाना पड़ेगा। 38.5 प्लस 40 और इसमें घटाओ क्या, 29 प्लस 22। चलिए करके दिखाइए आप लोग, करके दिखाइए, करके दिखाइए, करने से होता है, करके दिखाइए, जल्दी से करके दिखाइए। ठीक है मेरे मासूम से दोस्तों, अरे भैया इसको तो करके दिखाओ, इसमें कौन हवन करेंगे हम, हैं? दशमलव पांच तो ऐसे ही रहेगा, आठ ऐसे आया, नौ दो ग्यारह, ग्यारह आठ तो यहां सात ही आएगा, दो दूना चार हुआ, चार तीन सात, एक कम हो गया था, सत्ताईस पॉइंट पांच का डिफरेंस आया। और देखा जाए इसका जो डिफरेंस था वो ढाई था। मैं फिर से बता दूंगा, कह रहा कितना व्यक्ति होगा तो 27.5 में ढाई का भाग दे दो, 11 लोग में बटेगा, कद्दू कटेगा सब में बटेगा, 11 आंसर। कह रहा समूह में व्यक्तियों की संख्या क्या होगी, 11 होगी। एक बार फिर से समझो, अब देखो मैंने क्या कहा, सभी में आता है ये क्वेश्चन। अब हल्का तो भाषा बदलेगा मेरे भाई, अब कह दो टाइम में पास करा दो, नहीं समझो। किसी समूह के व्यक्तियों का औसत 35 है, स्टार्टिंग में कह रहा है कि समूह के औसत का 35 है, ये 35 कब, जब गलतियां हो गई, जो सही औसत से ढाई वर्ष अधिक है, तो सही तो 32.5 उससे ढाई वर्ष अधिक है। फिर कहता है क्योंकि दो व्यक्तियों की आयु 29 और 22 की जगह त्रुटिवश ये हो गई, यानी इसका योग और इसका योग का अंतर साढ़े सत्ताईस हुआ। भाई यही किया मैंने, और मैंने कहा करके देखो, यही तो बोला। अब हमसे कहता है देवता समूह में व्यक्ति क्या, अरे इन दोनों का अंतर ढाई लड्डू।
साढ़े सत्ताईस लड्डू का अंतर आया, ढाई से भाग दे दो तो ये ग्यारह लोग में इफेक्ट पड़ेगा। कद्दू कटेगा तो सब में बटेगा, तो कितने लोग में इफेक्ट पड़ेगा? ग्यारह लोगों में। Right answer of this question eleven. धन्यवाद मेरे प्यारे दोस्तों, बस पढ़ते रहो, मुस्कुराते रहो, सीखते रहो, एक लेवल के क्वेश्चन पढ़ते रहो, ठीक है। चलिए इसको करिए। देखिए सेम पैटर्न पे क्वेश्चन है, एक बार सोचो कि क्या ये आपसे बन पाएगा। सोचो, करने को क्या मैं यूं ही कर दूं, कोई फायदा नहीं। कहता कुछ संख्याओं का औसत चौवन दशमलव छह, यदि पचहत्तर परसेंट संख्याओं में प्रत्येक में 5.6 की वृद्धि कर दी जाए और शेष में 8.4 की कमी कर दी जाए, तो इस तरह प्राप्त संख्याओं का औसत क्या होगा। एक चीज समझो, खुद से सोचो, खुद से करो और बताओ इस समाज को कि कैसे होगा। देखो 2020 का क्वेश्चन है, आपको बता दें बिल्कुल इजी है समझना, किताब से हटकर। यदि 75% संख्याओं में से प्रत्येक में, देखो 75% का अर्थ होता है तीन बटा चार, फाइव पॉइंट सिक्स की वृद्धि, तो टोटल संख्या हो गई चार और तीन संख्याओं में पांच दशमलव छह की वृद्धि हो रही है, तो बची एक, क्योंकि भाई टोटल चार संख्या। अरे भैया पचहत्तर परसेंट, आप ऐसे समझो पचहत्तर परसेंट पच्चीस परसेंट तो रेशियो कितना, तो कहोगे खुल के सर तीन और एक, यही बोलोगे। तो तीन फाइव पॉइंट सिक्स और शेष क्या है एक, तो शेष में से एट पॉइंट फोर की कमी कर दी जाए तो ये इसमें आठ दशमलव चार की कमी यानी माइनस का सिंबल। तो इस तरह प्राप्त संख्याओं का औसत क्या होगा निकाला जाएगा। देखो पहले तो औसत चौवन दशमलव छह दिया गया पहले, अब यहां से हम सारा खेला देख लेंगे, जो मिलेगा वो हम जोड़ देंगे या घटा देंगे, आंसर आ जाएगा। देखना अभी सब समझ में आएगा। गुणा करो, गुणा करो, छत्तीस अठारह, पांच पंद्रह, एक सोलह, यहां तो बस अरे इसका इसमें, इसका इसमें, ये कितने लोग रहा है चार, कद्दू कटेगा तो सब में बटेगा। आठ दशमलव चार बटा चार पॉजिटिव आ रहा है यानी टू पॉइंट वन एक्स्ट्रा। तो अब ये सब में, अब ये प्लस का है तो इसी औसत में जोड़ दो, अगर माइनस का होता तो घटा देते।
तो छप्पन दशमलव सात इज द राइट आंसर। आराम से पढ़ो, दोबारा सीखो। देखो पूरे चैप्टर में मुश्किल से 50-60 अच्छे क्वेश्चन होंगे, बाकी तो वही जो पुराने जमाने से चले आ रहे हैं, जो हमारे पिताजी भी पढ़ते थे, भैया भी पढ़ते थे, आज हम वो पढ़ रहे हैं, आने वाले हमारे संतानें भी पढ़ेंगी, समझ गए। वो तो वैसे ही मिलेंगे आपको, पर कुछ में तो बदलाव आएगा। वो आप, आप सोच रहे हो कि सर पहले ऑड वाला करा दो, ऑड नंबर लगातार इतना उनका औसत लगा, वो सब आएगा, वो सब आएगा। 60-70 क्वेश्चन करने के बाद आएगा वो, वो वाले जो आप बेसिक बचपन से सीख रहे हो, इसलिए वो करवाए नहीं स्टार्टिंग में, किताबें नहीं छापे, समझो। कुछ संख्याओं का औसत चौवन दशमलव छह, मतलब औसत तो सभी का इससे कम तो है ही नहीं। ऑप्शन में भी देख लो इसी के आस ही पास है, पहली बात तो ये। और शायद देखो सारे के सारे ज्यादा है, ये भी समझो। कहता पचहत्तर परसेंट संख्याओं में पांच दशमलव छह की वृद्धि, पचहत्तर परसेंट यानी तीन और पच्चीस परसेंट एक, तो ये तीन में पांच दशमलव छह की वृद्धि और एक में आठ दशमलव चार की घटौती, तो गुणा करके ये निकाल लिया तो इतना 8.4 का खेला आया, 4 से भाग दिया तो 2.1 पॉजिटिव है, तो औसत में जोड़ देंगे, निगेटिव आता तो घटा देते, मुद्दा खत्म। ठोको ठोको लाइक। और दसवें के बाद कौन सा नंबर आता है? ग्यारहवां। ऐसा नहीं आसान क्वेश्चन भी आएंगे। चलो भाई करो, थक जाता हूं मैं भी। चलिए करिए करिए करिए। 24 छात्रों ने दान के लिए धन एकत्रित किया और औसत योगदान 50 था। बाद में उनके शिक्षक ने भी कुछ धन का योगदान दिया, अब औसत 56 हो गया। शिक्षक का योगदान देखो, इसको दो तीन तरीके से कर सकते, दो तीन तरीके से कर सकते। पहला तरीका जो मैं पहले बताया करता था उससे बता दे रहा हूं। पहले मैं यही बताता था कि 24 लोग हैं, पहले समझना या छात्र समझ लो, 24 लोग हैं, सबके पास 50-50 लड्डू हैं, हम ऐसे बताते थे क्लास में, ऑफलाइन में। बाद में Prakash Sir को ढूंढ लाए, हमको ढूंढ लाए, तो अब हो गए 25 लोग। अब इनके पास लड्डू कितने हैं, तो अब इनके पास छप्पन छप्पन लड्डू हो गए। अब देखो एक व्यक्ति बढ़ा और 6 लड्डू बढ़े। पहले बोलो हाँ, सीधी सी बात, एक व्यक्ति बढ़ा तो 6 लड्डू बढ़े, यही तो हुआ। तो कहते हैं कि ई वाले में 24 गुणे 6 और एक गुणा छप्पन ऐसे किया जाता, और जोड़ दो, उतने लड्डू किसके पास है? Prakash Sir कानपुर वाले के पास। तो 24 गुणा 6 और छप्पन वन जा छप्पन, ज्यादा लड्डू नहीं है हमारे पास, 200 लड्डू हैं। तो ये आंसर है। और ये एक ऐसा पैटर्न बता दिया है ना कि इससे आपका गलती नहीं होगा कभी। अरे मोटा मोटा समझो, 24 लोग रहा है 50 लड्डू, Prakash Sir को लाए 56 लड्डू। आप मोटा मोटा समझो कि Prakash Sir के पास 56 लड्डू तो होंगे ही होंगे, इसे तो कोई रोक ही नहीं सकता। और ये 24 लोगों ने मुझसे 6-6 लड्डू लिया कि नहीं लिया, तो 24 छक्का 144, 200 लड्डू रहे के खेर पास, Prakash Sir के पास। This is the first process. फिर बच्चा कहता है सर मजा नहीं आया। बच्चा क्या कहता है, एक बच्चा कह रहा है रिकॉर्डिंग वाला है। अरे देवता, ये लाइव पढ़ा रहे हैं देवता, ठीक है, रिकॉर्ड करते तुम और ज्ञान बांटते तुमको, ठीक है, समझ लो। जैसे हमने मेंसुरेशन ज्योमेट्री के क्वेश्चन रिकॉर्ड करते हैं, ज्यादातर ज्योमेट्री मेंसुरेशन को हम रिकॉर्ड करके देते हैं क्योंकि बहुत समझाना होता है, ठीक है। इनमें तो सब में लाइव मेरे भाई, ये लो समय देखो इक्कीस बज के तेईस मिनट, अब तो देख लो, पता नहीं कौन सी दुनिया से हो। चलो कुछ भी बोलना है। देखो 24 छात्रों ने दान के लिए, तो 24 छात्रों ने दान के लिए औसत 50, Prakash Sir को ढूंढ लाए, ढूंढे लाए। अब इनके पास कितने लड्डू, यही पूछा जा रहा है इस समाज में। देखो ये तरीका क्यों बता रहे हैं, पहले उसको समझना। आने वाले समय में यहाँ 2 व्यक्ति आएंगे, यहाँ 3 व्यक्ति आएंगे, 4 व्यक्ति आएंगे कि 4 व्यक्तियों का एंट्री हुआ, तब ये बेटर पड़ता है मुझे जो लगता है, बाकी जैसी सबकी इच्छा। अब कह रहे हैं कि भैया अब औसत हुईगा 56, वो दीजिए, तो कुछ नहीं करना, कुछ नहीं करना, 25 गुणे 56। देखो यहां पर भले आपको लगे कि थोड़ा सा बड़ा हो गया, पच्चीस, ए, पच्चीस गुणे छप्पन माइनस चौबीस गुणे पचास, हैंग हो रहा सिस्टम, और ये एक्स के बराबर, ये इसका आंसर होगा। समझ गए कि नहीं समझ गए? तो ये इसका आंसर होगा। तब आपको थोड़ा सा इसमें कॉम्प्लिकेटेड लगेगा क्योंकि 56 और 50 है, कभी इजी वैल्यू होती है तो तुरंत हो जाता है, ठीक है। तो 200 आएगा, आप समझदार हो, मतलब समझदार हो। कैसे सर, सर कैसे? अरे भैया इसीलिए तो Prakash Sir है। अब देखो कैसे करते हैं, ये जो 50 दिख रहा है तो अब आपको 25 गुणे 2 दिखन चाहिए, ई पच्चीस, ई पच्चीस ऐसे, ये नहीं कि 56 गुणे 25 कर दो। मोदी जी 56, 24 दूना 48, 56 48 का अंतर 4 और 25 कॉमन रहा है, 200 हुईगा। समझ गए? चलो तो 11 के बाद 12 नंबर, खेला हो बे खेला। चलो भाई करके देखो, करके देखो, करने से होता है।
चार संख्याओं का औसत तीस है और पहली चार संख्या शेष संख्याओं के योग के एक बटा तीन भाग के बराबर है। देखो चार संख्याओं का औसत तीस है यानी टोटल 120 हो गया। पहली संख्या शेष संख्याओं के योग का एक बटा तीन है यानी पहली एक है, बची तीन संख्या तो तीन है, ये तीन संख्या है, ये एक संख्या है। कहता पहली संख्या बता दो, फर्जी क्वेश्चन। अब ये भी तो आते हैं, और क्या सोचो, इसीलिए तो नॉर्मलाइजेशन होता है। चार बराबर एक सौ बीस यानी तीस का गुणा। कह रहा पहली संख्या बता दो, किस्मत खुल गई इस बच्चे की, तीस आंसर, बल्ले बल्ले कर रहा है। बोलो बोलो बोलो, टेल टेल। तो भैया आता सब है पेपर में, ये याद रखना, आसान भी आता है, टफ भी आता है, ठीक है भैया। लाइक और शेयर तुरंत कर दो। अब ये किस्मत है इस बच्चे की, बल्ले बल्ले कर रहा है कि फर्जी क्वेश्चन आता है ऐसे। अब देखो ये टीयर टू में, आप बताओ इस क्वेश्चन को देखोगे तो कहोगे क्या ये तो उसमें आता है ग्रुप डी के एग्जाम में या लोकल लेखपाल दुनिया पाल वाले में, पर आता है cgl mains में भी ऐसे फर्जी आते हैं। देखो क्या कहता है, एल एम एन का औसत तिरानवे है, औसत है तो L plus M plus N, अब तिरानवे लिखा तो तीन का गुणा करके लिखेंगे Prakash Sir, और का 279 हुईगा। बोलो हाँ। कहता है एल और एम का औसत, एल और एम का औसत 89 है, तो एल और एम ऐसे लिख दो, 89 है, दुई का गुणा करके लिखेंगे 18 178। कहता है एम और एन का औसत, एम और एन का औसत छियानवे दशमलव पांच है, दुई का गुणा करेंगे बारह एक तेरह अठारह एक सौ तिरासी। बोलो हाँ। कह रहा है प्रभु एम का वजन बताओ। अब ये समझ लो क्लास एट्थ का बच्चा ये सॉल्व कर लेगा, पर पूछा गया cgl mains में तो किस्मत है भैया, किस्मत है। अब कह रहा है एम बता दो, हम कहे कैसे बता दे एम। देखो कौनो पकड़ लो, ये एल एम है, ये एल एम है, नौ में से आठ गया तो एक आया, सात में से सात गया जीरो, दो में से तो ये एक सौ एक आया। हाँ गलत भी हो जाता है कभी कभी, ये एक सौ एक हो गया तो नहीं, कौन हो गया है, बगल वाला हो गया, देखा कुछ ना कुछ गड़बड़ हो गया। नौ त्रिका सत्ताईस, एक सेकेंड, आठ दूनी एक सोलह, एक सत्रह, ठीक है। Why this D? अब देखो एम आना था बयासी, अब आ रहा है कितना, मेरा तो ए, मतलब मेरा बयासी आ रहा है, आना बानवे होगा। Why this दोस्तों बता रहे, कभी कभी भावनाओं में बह जाता हूं ना मैं भी। एल प्लस एम और एन का औसत तिरानवे गुणे तीन, तीन त्रिका नौ, नौ त्रिका सत्ताईस सही है। एल और एम का औसत 89 है, नौ दूनी अट्ठारह, आठ और सोलह एक सत्रह, ठीक है। एम और एन का औसत छियानवे दशमलव पाँच है, तो छः दूनी बारह एक तेरह, तेरह। अब ये यही गलत है, देख रहे देख रहे देख रहे देख रहे हैं आप लाइव देखिए, इसीलिए कभी किसी को छोटा मत आंको। हमने आका देखो हम रह गए, यही इसी को कहते हैं ओवर कॉन्फिडेंस, और कुछ नहीं। समझ गए कि नहीं समझ गए? सब होगा। 101 ये आया, पहले बोलो हाँ, और ये 101 है, एक सौ तिरानवे में घटाओगे तो बानवे आया ई। तो भैया ऐसे क्वेश्चन क्लास एट्थ का भी बच्चा सही कर देगा, बानवे आंसर। चलिए cgl mains का क्वेश्चन देखो प्यार से, कहता है महज 1250 रुपए के औसत मूल्य से तीन सेट खरीदता है। कितने खरीदता है? तीन सेट खरीदता है, तीन बारह सौ पचास रुपया। यदि वह 1450 रुपए के औसत मूल्य से दो और सेट खरीदे, यानी दो सेट का मूल्य 1450 रुपया, तो दिए गए सभी पांचों का औसत मूल्य। देखिए इसका तरीका आप सीखो, इसमें हमारा नि-, हमारा क्या सभी का नियम है, इनमें से सबसे छोटा कौन? 1250। 1250 मिनिमम औसत तो होगा ही होगा, इससे कितना ज्यादा है तो 200 ज्यादा है, तो ये एक का 200 तो दो का कितना ज्यादा 400, तो 400 ऐसे लिख दो। अब कद्दू कटेगा तो सब में बटेगा, तो तीन दो पांच से भाग दे दो, 80 आया, ए माह जोड़ दो, 1330 आंसर आ गया। कैसा लगा ये cgl mains का क्वेश्चन बोलो मगर प्यार से। क्या 14 नंबर क्वेश्चन आपको आसान लगा कि नहीं लगा? एक बार बोलना हाँ सर, हाँ सर, हाँ सर। चलिए तो हर एक चीज सिखाएंगे, मोहब्बत से बताएंगे। भैया लाइक और शेयर नहीं हो रहा है आजकल, पता नहीं बच्चा ना लाइक करता ना शेयर करता है, पता नहीं क्यों। अरे भैया ये प्यारे क्वेश्चन, इससे ज्यादा अपडेटेड कौन पढ़ा रहा है लाइव में आकर, ठीक है। बताओ भैया इसका 1330 आएगा कि नहीं आएगा 14 का? ना तो कोई बोलना ही नहीं, खराब लगेगा।
पंद्रह नंबर करो जल्दी से। अब ये ना कहना कि ये मेंस का है, करो बस। तीन संख्याओं में से जिसका औसत 22 है, तो 22 गुणे तीन छाछठ। पहली संख्या दो अन्य संख्याओं के योग का तीन बटा आठ। देखिए तीन बटा आठ का मतलब समझ रहे हैं ना कि कोई दुठो है तो दुठो का ये है और पहली तीन है, एक हेर मतलब ई होत है। कहता पहली संख्या बताओ, एक का होगा ग्यारह, ई छह का गुणा और छह त्रिक अठारह बताओ। ये cgl mains में आता है, देख लो सभी बच्चों के 200 में से 200 नंबर आते हैं, ठीक है। और का सोचो, आपको सही बता दे, आप खुद ही देखो ये मेंस का क्वेश्चन है, गौर से देखो ये मेंस का है, अभी देखना। और देवताओं ये सब मेंस के थे, हैं, रुक जाओ रुक जाओ। और ये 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 प्री के हैं, देख लो ये प्री के हैं, हैं और ये मेंस के। अभी देखना जब एमटीएस का देखोगे तो रोना आएगा, बढ़िया क्वेश्चन आता है एमटीएस के एग्जाम में, ठीक है, समझ गए? ये मेंस के आगे आगे। और फिर चिल्लाता बच्चा, अरे मेरे 200 में से 200 आ गए। अरे भैया तो आएँगे ही, तभी तो कट ऑफ क्यों ज्यादा जा रहा है, वो इसका कारण यही है, पेपर आसान दोगे तो कट ऑफ ज्यादा ही जाएगा। हाँ, अब इस क्वेश्चन के लिए जिसने कभी कोचिंग की हो या ना की हो, क्लास एट्थ अगर सही से पढ़ा होगा जीवन में, बन गया क्वेश्चन। और क्या, वो भी कहेगा लो हम तो cgl mains वाले को भी हरा देते हैं। चलिए इसको कीजिए। कहता तीन संख्याओं के सेट में पहले दो का औसत 21 है, अंतिम दो का औसत 24 है, पहले अंतिम का औसत 15 है, तो उन तीन संख्याओं का, अब देखो ये फर्जी क्वेश्चन, पहली दो संख्याओं का औसत 21 है तो x प्लस वाई इक्कीस दूना बयालीस, अंतिम दो संख्याओं का औसत यानी y प्लस जेड चौबीस दूना अड़तालीस, पहली और अंतिम यानी x प्लस जेड पंद्रह दूनी तीस। कहता तीनों का औसत तो पहले जोड़ लो, दुई बार x plus y plus z ऐसे हुएगा, ई कितना होएगा नब्बे, एक सौ बीस हुएगा, दुई से भाग दो, देख लो cgl mains के क्वेश्चन, फिर ना कहना कि सर 200 में से 200 नहीं आ रहे हैं, वो इसीलिए आ रहे हैं, ऐसे भाग दो औसत, लियो लियो ऐसे लियो 20 आंसर। तो इसीलिए कह रहे हैं cgl mains के क्वेश्चन बनाओगे तो ग्रुप डी में टॉप मार के जाओगे, फर्जी क्वेश्चन आते हैं।
चलिए प्यार से पढ़िए, 16 के बाद 17 नंबर। ये क्वेश्चन बहुत चल रहा है मार्केट में, हम आपको हम साफ बताएं, हमने ऐसे क्वेश्चन को ग्रुप डी के भी एग्जाम में देखा है, एनटीपीसी में भी देखा है और आज यहां पर भी है। मैंने सबसे ज्यादा ग्रुप डी और एनटीपीसी के एग्जाम रेलवे में इस क्वेश्चन को बहुत देखा है और ये cgl maths में आया हुआ है। <laughs> देखना अभी Prakash Sir कैसे कराते हैं, देखना लाइव। एक चिड़ियाघर में रविवार को औसत 500 आगंतुक आते हैं। मतलब रविवार वाले दिन क्या चिड़ियाघर में क्या, चलो भाई जैसे आज 14 तारीख है, 14 फरवरी, तो लोग गए होंगे चिड़ियाघर। भाई हम तो कानपुर वाले हैं तो कानपुर में तो चिड़ियाघर में भर जाता है 14 फरवरी वाले दिन, ठीक है, जानवर बहुत है ना वहां पर चिड़ियाघर में, शहर में नहीं। एक चिड़ियाघर में रविवार को औसत 500 लोग आते हैं और अन्य दिन 200 लोग आते हैं। रविवार से शुरू होने वाले 30 दिनों में एक महीने में प्रतिदिन आने वाले, एक चीज समझो, जो ये चालू हो रहा है तो संडे से स्टार्टिंग हो रहा है तो इसमें 5 संडे पड़ेंगे और 25 अदर डे पड़ेंगे। इनका रेशियो ले लो फाइव इज टू वन। संडे वाले दिन 500 आते हैं और बाकी दिन दो दो सौ लोग आते हैं। कह रहा है देवता औसत बताओ, तुमने कहा Prakash Sir स्टूडेंट, छुटकू कौन है? मिनिमम 200 तो 200 तो होगा ही होगा। कितना ज्यादा? 300 ज्यादा, गुणा एक यानी 300 एक्स्ट्रा। पर कद्दू कटेगा तो सब में बटेगा, 6 से भाग दो, 50 ये हुआ, 250 is the right answer. That is called Prakash solution. बोलो बोलो, खुशी मिली कि नहीं मिली? अरे बोलो मेरे प्रभु। कह रहा है एक चिड़ियाघर में रविवार को औसत 500 लोग आते हैं और अन्य दिन 200 आते हैं। रविवार से शुरू होने वाले 30 दिनों में एक बात आप बताइए, जब रविवार से स्टार्ट हो रहा है तो उसमें 5 संडे पड़ेंगे, जब 5 संडे पड़ेंगे और तो 25 अदर डेज पड़ेंगे। अगर हम इनका रेशियो देखते हैं तो 5 और 1 का रेशियो आता है। पहले बोलो हाँ, यहां पर 5 मतलब अदर डेज में 200 आते हैं और संडे को 500 आते हैं, तो 200 और 500 में मिनिमम 200 तो आएंगे ही आएंगे। इससे ये कितना ज्यादा, तो इससे ये 300 ज्यादा, एक में 300 तो 300। अब कद्दू कटेगा तो सब में बटेगा, 5 और 1 6, 6 से भाग दोगे तो देवता 250 इज द राइट आंसर। प्यार से पढ़िए, हमारे साथ पढ़िए, ठोको लाइक, बोलो हाँ। 18 नंबर क्वेश्चन, हाँ, फर्जी क्वेश्चन।
कहता है तीन संख्याओं का औसत 26 है, जिनमें से पहली संख्या दो संख्याओं के योग का दो बटा ग्यारह। अब दो बटा ग्यारह का मतलब समझे, दो बटा ग्यारह पहली संख्या, जिनमें से पहली संख्या दूसरी दो संख्याओं का दो बटा ग्यारह यानी टू इज टू वन, मतलब ये दो लोगों का है, ये एक लोगों का है, ये चीज है। कहता तीन संख्याओं का औसत 26 है तो 26 गुणे तीन हो गया। और मेरे देवताओं देखा जाए ये कितना हो गया, तेरह हो गया। तेरह बराबर दिस वन, भाग दे दो तो ये तो दो बार में गया, एक बराबर छह, और जब एक बराबर छह तो पहली संख्या छह का गुणा किया बारह। ये cgl mains का क्वेश्चन है। अब हंसना नहीं, क्वेश्चन को सॉल्व करना। तो 12 is the right answer of this question. चलिए आगे बढ़ते हैं, सब कराते हैं हम, बस पढ़ने वाला बच्चा चाहिए। कहता है 50 छात्रों की क्लास का औसत 48.6, अगर 20 लड़कों का औसत चौवन होगा तो क्लास में स्थित लड़कियों का औसत। आप एक चीज देखो, टोटल 50 लोग हैं जिसमें 20 बॉयज हैं, तो बाय डिफॉल्ट जो गर्ल्स होंगी वो 30 होंगी। बॉयज का औसत चौवन है, गर्ल्स का औसत हमको मालूम नहीं, बोलो हाँ, और पूरी क्लास का औसत 48.6, हमसे कह रहा गर्ल्स का औसत बताओ। अब ये टीयर टू में ऐसे क्वेश्चन आए और तुम ठहरे गलती से Prakash Sir स्टूडेंट, कहते हो सर जीरो जीरो तो पहले ही निपटा दो, जब यहां निपटाया तो यहां पर भी निपटा दो। बस चौवन दूना एक सौ आठ करना है, एक गुणा थ्री एक्स करना है, और प्रभु इसका गुणा इसके बराबर छह पंचे तीस तो जीरो तीन गया, पांच चालीस तीन तिरालीस, चार हासिल बीस, दो सौ तिरालीस हुआ। थ्री एक्स ऐसे घटा दो, तेरह में से आठ गया पांच आया एक सौ पैंतीस, यानी एक्स बराबर पैंतालीस। हमका का चाहिए, औसत चाहिए, तो भैया पैंतालीस is the right answer of this question. ठोको लाइक, बोलो हाँ। चलिए इस क्वेश्चन को बनाइए मगर प्यार से। कहता है पचास छात्रों के किसी परीक्षा में औसत अंक पैंसठ थे। कितने थे? अरे कितने थे? पैंसठ थे। कहता है पचास छात्रों के किसी परीक्षा में औसत अंक पैंसठ थे। बाद में ऐसा देखो पता चला कि किसी छात्र के अंक अड़तीस की बजाय तिरासी जोड़ दिए, मतलब ज्यादा जोड़ दिए, यही तो हुआ, मतलब औसत कम हो जाएगा। भाई देखो पचास लोग रहे हमारे घर में, कहते थे 50 लोग पैंसठ पैंसठ लड्डू खाते थे एवरेज में, ये निपटा देते थे। पर गलती से जब टाइपिंग नहीं होती, जैसे आप लोग तेजी से टाइप करोगे जब भी भविष्य में, तो तीन आठ दबाना तो जल्दी से आठ तीन दब गया, ये टाइपिंग एरर होती है, बहुत स्पीड से जो लोग टाइप कर, करते हैं। तो भैया कितने की एरर कर दी यही पहले पता कर लो। तेरह में से आठ गया, पांच आया, पैंतालीस की एरर हो गई, तो पैंतालीस कम होगा, पर कद्दू कटेगा तो कितने में बटेगा, इन पचास में बटेगा, सीधी सी बात है। तभी तो औसत का खेला है, औसत का मतलब तो यही है ना, भाग दे दो, दशमलव नौ आया, यहां पैंसठ है, तो चौसठ दशमलव एक आंसर आएगा। फिर से समझ लो मेरे भाई, पचास लोग रहे हमारे घर में, सब लोग पैंसठ पैंसठ लड्डू खाते रहे या पैंसठ पैंसठ रुपया सबके पास रहे, एक बंदे के लिए क्या हुआ, गलती हो गई, ओके होने थे अड़तीस रुपया और टाइपिंग में हमने तिरासी मार दिए, भाई जल्दी से आगे पीछे टाइप हो गया, यानी पैंतालीस का डिफरेंस आया। और ये जो इफेक्ट है ये पचासों लोगों में पड़ना चाहिए, तो पचास से भाग दे दो, पैंसठ माइनस, देखो सभी का ऑप्शन पैंसठ से कम है, तो यानी कॉमन सेंस से क्वेश्चन ले रहा है। चौसठ दशमलव एक इज द राइट आंसर। अरे अब तो ठोको लाइक और बोलो हाँ, ना तो कोई बोलना ही नहीं, खराब लगता है। सेम पैटर्न का क्वेश्चन ये सभी एग्जाम में पाया जाता है, जल्दी से करके बताइए। चालीस, फिर से वैसे ही है, चालीस बंदों का औसत कितना है, अड़सठ है। देखो अब यहां देखो सारे ऑप्शंस अड़सठ से ज्यादा है, तो समझदार हो, इतना तो कॉमन सेंस है, अब प्लस करना होगा। हाँ अब क्या डरना। <laughs> चालीस ऐसे। अब देखो अब तो आपको ज्यादा सोचना भी नहीं है, इतना करना है कि भैया इनका और इनके योग का अंतर देख लो, बस इतना कर लो। तो चार आठ बारह दस एक सौ दो हो गया, छह चार दस हो गया, बारह एक तेरह एक सौ तीस, अंतर कितना आया, अट्ठाईस का आया। बस भाग आग दे लो, हाँ अब गलत भी हो जाएगा। वाई दिस कोलावरी कोलावरी डी, एक सौ तीस सही है, यहां गड़बड़ हो गया, ये एक सौ बारह होगा। सर ये कैसे मालूम चल गया? भैया हो जाता है गड़बड़ तो इंसान को मालूम भी चल जाता है, इंसान है भाई। छह आठ चार बारह, छह चार दस, एक सौ बारह, एक सौ तीस। अब अंतर देखो अठारह का, ऑप्शंस कोई नहीं मैच करा तो उसका मतलब गड़बड़ हो गया। भाग दो भाग दो भाग दो।
आ, चार चौको सोलह, ये दशमलव फोर पांच आएगा फिर, और क्या, अड़सठ दशमलव चार पांच, और किसी में बन ही नहीं रहा। तो 21 का आंसर आपके सामने 68.45 हो जाएगा। बोलो हाँ। अड़सठ का आंसर, ए, 21 का आंसर अड़सठ दशमलव चार पांच। बिल्कुल मेरे भाई, मेहनत से सफलता मिलती है। दोस्तों 22 नंबर क्वेश्चन, आप कह दो सर ये एच डब्ल्यू दे दो, नहीं देंगे। आज ये छठी बार आ रहा है, ये डिफिकल्ट पैटर्न का क्वेश्चन है। आज ये छठी बार आ रहा है और छठी बार भी कौन करेगा? कौन करेगा? Prakash Sir कानपुर वाले करेंगे, छोड़ेंगे नहीं, जूझेंगे। छठी बार 12 संख्याओं का औसत 55.5 है। कर छोड़ने को कह दूं एच डब्ल्यू, पर नहीं, मेरे साथ सभी लोग खुद से करो क्योंकि ये डिफिकल्ट हो गया है। अभी भविष्य में आने वाले सेशन में एमटीएस में कराएंगे ऐसे क्वेश्चन तो भी हम करेंगे। पहली चार संख्याओं का औसत तिरपन दशमलव चार, अगली चार संख्याओं का औसत चौवन दशमलव छह, दसवीं संख्या, अब ये चार चार आठ हो गई, बची कितनी? चार संख्या, इस बार चार है, ठीक है, चार संख्या बची, कलर बदल देते हैं। दसवीं संख्या नौवीं संख्या से तीन अधिक, दसवीं संख्या नौवीं से तीन अधिक है, यानी नौवीं संख्या को हमने x ले लिया तो दसवीं x प्लस तीन हो गई। देखिए भाषा, लेकिन ग्यारहवीं और बारहवीं से क्रमशः दो और तीन कम है। ग्यारहवीं और बारहवीं से क्रमशः दो और तीन कम है। अब यहां पर बच्चा क्या कंफ्यूज आ जाएगा, यहां पर देखो ना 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 ना, दसवीं संख्या नौवीं संख्या से तीन अधिक है, तो ये बिल्कुल सही लिखा मैंने, ठीक है। लेकिन ग्यारहवीं और बारहवीं से दो और तीन कम है, यानी ये x प्लस पांच होगा और ये x प्लस क्या होगा, छह होगा। सही है, ऐसे कर लो। अब किताब में देखा जाए तो शायद यहां x माइनस थ्री लिया, यहां x, फिर x plus two, x plus three, से कोई फर्क नहीं पड़ता। कॉन्सेप्ट इज द पावर, जो पढ़ेगा वही पढ़ेगा, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। कहता है दसवीं और बारहवीं संख्या का औसत, अब कैलकुलेशन करो। मैंने कहा मैं हर एक क्वेश्चन का करूंगा, इसकी कैलकुलेशन छोड़ूंगा नहीं। इसका इसमें बारह पंचे साठ, जीरो छह हासिल, साठ छह छाछठ, सिक्स सिक्स सिक्स, अरे बारह पंचे साठ, जीरो छह हासिल, साठ छह छाछठ छाछठ, ठीक है, ये हो गया। माइनस में चार चक्कू सोलह हासिल एक, बारह एक तेरह, एक हासिल बीस और एक इक्कीस, छह चौको चौबीस, दो हासिल, सोलह दो अट्ठारह, बीस और एक इक्कीस। देखिए चाहूं तो मैं आपको एच डब्ल्यू छोड़ दूं, पर नहीं छोड़ता मैं। छह पांच ग्यारह, छह पांच ग्यारह, बारह तेरह चौदह, माइनस चौदह बराबर चार एक्स के। इस बार कैलकुलेशन करिए धैर्यपूर्वक। अब एक चीज देखो, छह चार दस, यानी अगर मैं इसको इसको हटाकर अब तीन की जगह चार देखूं तो कोई दिक्कत नहीं है। हाँ, कभी-कभी बच्चों गलत हो जाता है। आठ चार बारह, बारह चार सोलह, छह में से गया तो जीरो आया, पहले बोलो हाँ नहीं, एक सेकेंड, आठ चार बारह चार सोलह, ये छह से जीरो पर एक हासिल यहां पांच हो गया होगा, ये भी समझना है, ये कल को ना कह दो। अब देखो एक दो और तीन, पांच में से तीन कम हो, पांच में से तीन कम हो तो दो आएगा, दो दूना चार तो ये दो सौ बीस आया बराबर चार एक्स के, तो पचपन आया। तो हमसे कहता है दसवीं और बारहवीं संख्या का औसत, दसवीं और बारहवीं संख्या का औसत, तो एक्स एक्स का तो एक्स ही रहता है, तीन और छह का औसत साढ़े चार हो जाएगा, तो पचपन और साढ़े चार, फिफ्टी नाइन पॉइंट पांच। पूरे क्वेश्चन ईमानदारी से यूट्यूब में लाइव करते हुए, मैं चाहता तो मैं छोड़ देता और मैं कहता बच्चा घर से कर लेना, एक एक पॉइंट एक एक वैल्यू बार बार करके दिखाएंगे। बढ़िया क्वेश्चन है बच्चा, ठीक है। एक बच्चा कह रहा है कि सर पहले कब आया था ये क्वेश्चन, अरे देवता <laughs> अरे देवता, ये मैं समझ गया, ये राकेश बच्चा है। क्वेश्चन नंबर पहला, देखो देखो दो बार बताया था। क्वेश्चन नंबर दूसरा, क्वेश्चन नंबर तीसरा, भैया हमने सारे मतलब डिफिकल्ट क्वेश्चन के साथ तो हम खेलते हैं। क्वेश्चन नंबर छठा, थोड़ा नहीं मैं एच डब्ल्यू बोल देता, बहुत से टीचर बोल देते हैं एच डब्ल्यू कर लेना, पर नहीं भाई, जब हम जूझ रहे हैं तो आप भी जूझो हमारे साथ। देखो और हर बार बदलाव है क्वेश्चन में, ये भी समझ लेना। 22 हो गया, चलिए 23 नंबर, सबके साथ जूझेंगे Prakash Sir कानपुर वाले। चलो इसको ट्राई करो, 23 नंबर को सभी लोग ट्राई कीजिए, डरना नहीं है, सीखना है। 23 नंबर क्वेश्चन आसान है, कहता है 18 संख्याओं का औसत 37.5 है, कोई दिक्कत नहीं। 6 संख्याओं का औसत x है, शुरुआत की 6 संख्याओं का औसत x है, उन सभी संख्याओं में जोड़ा जाता है। 18 संख्याओं का औसत इतना है, यदि 6 संख्याओं का औसत x उन सभी संख्याओं में जोड़ा जाता है तो सभी के औसत में एक की बढ़ोतरी हो जाती है। x का मान ज्ञात कीजिए। मेरे भाई डरना नहीं है, आसान है। देखो 18 संख्याओं का औसत 37.5 है, ये चीज है, और 6 संख्याओं का औसत x उन सभी में जोड़ा जाता है तो एक की बढ़ोतरी हो जाती है। पहले 37.5 औसत था तो अब 38.5 हो गया। ये कहना चाहता है, कहता है x का मान बताओ। देखिए कभी-कभी तो खेलेगा क्वेश्चन, इन्हीं का रेशियो ले लो पहले, थ्री इज टू वन का होता है, गुणा कर लो, पांच तेरह पंद्रह एक हासिल, इक्कीस एक बाईस, दो हासिल, नौ दो ग्यारह, सीधी सी बात है, नौ दो ग्यारह ये हुआ, यहां x हुआ, ई चार का गुणा एमा कर लो, पांच चौका बीस, समझ गए, जीरो निपट गया, आठ चौक बत्तीस तो चौंतीस तीन हासिल, और चार तेरह बारह और तीन एक सौ चौवन, तो x, अब एक सौ चौवन में आप जरा घटाइए तो x की वैल्यू आ गई इकतालीस दशमलव पांच। ठोको लाइक बोलो हाँ, एक बार में प्यार से बताया Prakash Sir ने, बोलो बोलो टेल टेल। तो बच्चा खुशी मिल रही है कि नहीं मिल रही है, ईमानदारी से बताना, ठीक है। अभी दो क्वेश्चन और कराएंगे, 25-25 करके कराएंगे, ठीक है, जिससे आप बोर ना हो, नए क्वेश्चनों को सीखें, क्षमता जागरूक करें अपने अंदर। अब ये नहीं कि बाबा आदम वाले लगा रहे हो सन 2001 वाले क्वेश्चन, ठीक है।
बढ़िया क्वेश्चन cgl टू का देखा जाए तो आसान भी है, हाँ आसान भी है, चलो आसान बोलेंगे। टीयर टू देखते हैं आसान बोल दो, चलो ट्राई करो। अब बच्चा डर गया, कहने लगा सर इतना बड़ा क्वेश्चन। हाँ मेरे भाई हाँ आएगा, ऐसे भी आएंगे, करना पड़ेगा और करने से होता है। निकालो आंसर, कुछ नहीं है, समझो बेसिक है। किसी समूह में विद्यार्थियों की किसी संख्या का औसत वजन बहत्तर केजी है, तो कितने विद्यार्थी हैं, तो मान लो एक्स विद्यार्थी हैं, तो एक्स विद्यार्थी तो अगर टोटल कह दोगे तो बहत्तर एक्स हो जाएगा, सीधी सी बात है। कहता है यदि अठहत्तर किलोग्राम के औसत वजन वाले दस विद्यार्थी उस समूह में शामिल हो, समूह को छोड़ देते हैं, यानी समूह को छोड़ देते हैं, कितने, ऐसा समझो समूह में एक्स लोग थे, औसत बहत्तर था, यानी बहत्तर एक्स ये टोटल हो गया। अठहत्तर केजी वाले, पहले समझना मैं पूरी भाषा, दस व्यक्ति इसको छोड़ देते हैं यानी सात सौ अस्सी कम हो गए, भाषा से तो यही हुआ। और अस्सी किलोग्राम वाले चार व्यक्ति समूह में जोड़ देते हैं, ये, ये छोड़ देते हैं, अब ये चार ठो आ गए कि भैया हम तुम्हारे समूह में रहेंगे, तो चार व्यक्ति अस्सी केजी वाले घुस आते हैं। तो समूह में विद्यार्थियों का औसत दशमलव सात घट जाता है, यानी बहत्तर से अब औसत बचा, क्योंकि ये पॉइंट सात कम हो रहा है, तो बहत्तर में पॉइंट सात कम करोगे तो इकहत्तर पॉइंट तीन बचा। तो बताइए कि प्रारंभ में कितना, तो यहां पर जो खेला हो गया बच्चा, एक चीज समझो, यहां पर जो खेला हो गया ये x माइनस छह लोग हो गए। सर ये कैसे? अगर आप क्वेश्चन को अब त्याग के मेरी भाषा सुन लोगे तो एक बार में आ जाएगा। किसी समूह में x लोग थे, उनका औसत बहत्तर था, यानी बहत्तर एक्स हो गया। उस समूह से दस लोगों ने छोड़ा और चार आ गए, यानी देखा जाए समूह को सिर्फ छह लोगों ने छोड़ा, यानी x माइनस छह ये आया, ठीक है। और दस लोगों ने छोड़ा जिनका वेट अठहत्तर था, यानी सात सौ अस्सी कम करेंगे। चार लोग जिनका वेट अस्सी था वो समूह में आ गए तो जोड़ देंगे। अब औसत में कह रहा है कि कम हो जा रहा है, ऐसा होने से पॉइंट सेवन, तो ये कम हुआ तो इतना। इसी लाइन को कैलकुलेट कर लिया, लाइव झिंगा लाला कर लो मेरे भाई, अब क्या करें, एक आध लाइन तो कर लो, कर लो, हमें हम पूरा करके दिखाएंगे। हम तो एज ए स्टूडेंट काम करते हैं। आठ चौक बत्तीस तीन सौ बीस, हाँ चाहो तो कह दो घर से कर लो, एच डब्ल्यू दुनिया डब्ल्यू ना, उससे कोई फायदा नहीं, खुद जूझेंगे तब समझ में आएगा। ठीक है, इसका समझ हो गया।
ठीक है, समझ गए ना, तिहत्तर पॉइंट ये, हम्म, ये इधर आएगा पॉइंट सात, क्योंकि डिफरेंस पॉइंट सात ही एक्स कहलाएगा। चार सौ साठ ऐसे, छत्तीस अठारह एक हासिल, एक मिनट यहां घटेगा, सॉरी फॉर दैट, छत्तीस अठारह एक हासिल, छः एक सात, सात छंग बयालीस, पॉइंट टू ऐसे, नौ में से सात गया दो आया, पांच में से दो गया तीन आया, दशमलव हटाओ यहां हटाओ, सात चौक अट्ठाईस, सात छंग बयालीस, छियालीस। देखिए आपके सामने पूरा ईमानदारी से किया, कह देता एच डब्ल्यू लो कर लो आपो खोज के, आ ये तो बड़ा महान टीचर हो गया। नहीं, हम भी जूझेंगे तो आपको जुझाएंगे। सीखो, छियालीस आंसर आएगा। तो एक आध क्वेश्चन तो कैलकुलेटिव आते ही आते हैं, ठीक है। समझ गए कि नहीं समझ गए? पहले बोलो हाँ। चलिए एक क्वेश्चन और लगा लो मेरे भाई, पच्चीस तक, ठीक है। अब ये टीयर टू में भी आया। अब देखो सेम पैटर्न का क्वेश्चन अभी तक जो हम लोग लगा रहे थे उतनी देर से, देखो यही टफ है। आज के सेशन में हम लोग सातवीं बार यही पढ़ रहे हैं, पच्चीस टाइम, पच्चीस नंबर, ठीक है। बोलो हाँ। तो सेम पैटर्न का क्वेश्चन अभी तक cgl में, cgl में आ रहा था, अब cgl mains में आ रहा है। अब करते हैं भाई, तेरह संख्याओं का औसत, तेरह का औसत सैतालीस है, पहली तीन संख्याओं का औसत उनतालीस है, हाँ, तथा आगे की सात संख्याओं का औसत उनचास है, तो बची तीन संख्या। भाषा पढ़ो, ग्यारहवीं संख्या बारहवीं संख्या की दुगनी है, ग्यारहवीं संख्या बारहवीं की दुगनी है, तथा बारहवीं संख्या तेरहवीं संख्या से तीन कम है। ग्यारहवीं संख्या बारहवीं संख्या से दुगनी है। ये इलेवेंथ नहीं, इस लाइन को फिर इधर लिखो ना, इलेवेंथ ट्वेल्थ थर्टीन, ग्यारहवीं संख्या बारहवीं से दुगनी है, दुगनी है, और बारहवीं संख्या तेरहवीं संख्या से तीन कम है, तीन कम है, यानी ये तीन ज्यादा है। भाई बोलो बोलो, टेल टेल, यही तो मतलब हुआ। अब देवताओं कुछ नहीं, अब कह दो सर कोई रॉकेट साइंस कर दो, <laughs> फर्जी अब कर लो। तेरह सत्ते इक्यानवे नौ हासिल, तेरह चौको कितना बावन, और बावन और नौ इकसठ छह सौ ग्यारह, यहां कर लो, नौ त्रिका सत्ताईस, दो हासिल, नौ दो ग्यारह, एक सौ सत्रह हुआ, इधर आ जाओ, ये थ्री फोर्टी थ्री होता है, हाँ सात सौ अट्ठाईस, ठीक है, तीन सौ चालीस, यहाँ आ जाओ, माइनस का तीन इधर कर लो, बराबर चार एक्स के, समझ गए, ये चार एक्स करो भाई, तीन त्रिका नौ, ए, तीन छः सात छः तेरह, ये ग्यारह, तो इक्कीस हासिल लोगे। यहां देखो, यहां घटाने में खेला हो गया मेरे साथ, आपो के साथ हुआ होगा, ये तेरह घटाना है, यहां से इक्कीस हासिल लोगे, इक्कीस में तेरह गया तो आठ आएगा। याद रहे इसमें अब बीस कम हो गया, यानी ये फिफ्टी नाइन बचा है। हाँ, इससे बीस रुपया निकाल लिए, पांच सौ नब्बे से बीस निकाल लिए हैं, फिफ्टी नाइन बचा है, ये, ये बात ध्यान रखना। चार एक पांच, पांच चार है बचा, तीन एक चार, एक सौ अड़तालीस से आया, भाग दो, पॉइंट पॉइंट में आ रहा है, चार चक्को चार तेया बारह, नौ, क्या उनतालीस पॉइंट पांच आ रहा है? गड़बड़ तो नहीं हो गया, रुक जाओ, भाग दो मेरे भाई, भाग दो, भाग दो, भाग दो, चार ते आए बारह, सात चौक अट्ठाईस, सॉरी सैंतीस आएगा, थर्टी सेवन, थर्टी सेवन। कहता है ग्यारहवीं और तेरहवीं का औसत, ग्यारहवीं और तेरहवीं का औसत, ये भी खेल गया हमारे साथ। तो ग्यारहवीं और तेरहवीं का औसत, तो ये थ्री एक्स प्लस थ्री बटा दो कर लो, सैंतीस तिहाई कितना होता है, ट्रिपल वन प्लस तीन बटा दो, एक सौ चौदह बटा दो, सत्तावन आंसर, छप्पन नहीं इस बार, सत्तावन। Fifty seven is the right answer of this question. अब आप खुद देखो, जब लेबल का पढ़ोगे तभी आगे बढ़ोगे, ठीक है। तो प्यारे दोस्तों, I hope आज का सेशन पसंद आया होगा।